Hello friends, welcome to Prativa creation. आज मैं आपके साथ baby skirt की कटिंग और stitching दोनों शेयर करूंगी, जिसके लिए मैंने यहाँ पे हाफ मीटर मेन फैब्रिक लिया और डेढ़ मीटर मैंने नेट लिया है। मैं यहाँ पे three to four years baby के लिए बनाऊंगी। आप किसी भी साइज़ की बना सकते हैं इसी मेथड से, और आपको साइज़ कैसे एडजस्ट करना है ये भी मैं बताऊंगी। अगर आप बड़ा बनाना चाहें तो उस हिसाब से कैसे साइज़ एडजस्ट करते हैं वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले मेन कपड़े को कट कर लिया जो कि चौबीस बाई चौबीस का है। आपको इसी तरीके से चार पल्ले कट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे चार पल्ले देखिए कट कर लिए हैं पहले ही। ये देखिए चौबीस बाई चौबीस का है। इस तरीके से हमें चौबीस बाई चौबीस के चार पल्ले कट कर लेने हैं। तीन मैंने नेट के कट किए हैं और एक हमारा मेन फैब्रिक है। तो चलिए अब मेन फैब्रिक मैं बता दूँ आपको कैसे कमर की नाप रखनी है। तो जितना भी आपका कमर है उसको आप चार से डिवाइड कर लें और प्लस उसमें तीन इंच लूजिंग के लिए ऐड कर लें। तो ये देखिए इस तरीके से हमें कपड़े को फोल्ड करना, लाइक जैसे हैंकी फोल्ड करते हैं हम लोग। तो ये देखिए ओपन साइड है हमारा और ये हमारा ओपन साइड है और ये दोनों हमारा फोल्डेड साइड है। अब फोल्डेड साइड से सिक्स पॉइंट सेवेंटी फाइव पे हमें मार्क करना, तो उससे हम डायगनली इस तरीके से रखेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे मार्क करेंगे, ऊपर से हम लेंगे तो लगभग में फाइव इंच आएगा। अब हमें फाइव फाइव इंच पे इस तरीके से राउंड शेप दे देना है, लाइक कुछ इस तरीके से। अब इनसे हम इस तरीके से ज्वाइन कर देंगे, कुछ जैसे हम स्कर्ट की कटिंग करते हैं, जिस तरीके से वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हम इसे कट कर लेते हैं इस तरीके से। कटिंग करने के बाद मैं इसे ओपन करके दिखा देती हूँ। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारा आ जाएगा। अब हम इसे फिर से इसी तरीके से फोल्ड कर लेंगे और इसी कपड़े की मदद से हम नेट की भी कपड़े की कटिंग करेंगे। तो देखिए नेट को भी हमें उसी तरीके से फोल्ड कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर नेट को इस तरीके से एक बार लंबाई में, उसके दूसरी बार चौड़ाई में, यानी कि जैसे हैंकी फोल्ड करते हैं सेम उसी तरीके से हमें फोल्ड करना है। अब हम इसे ऊपर रखेंगे और इस तरीके से प्लेस करेंगे और जितनी भी हमारी कटिंग की मार्जिन है सेम उसी तरीके से इसे कट करके अलग कर लेंगे। मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगी कि इसकी लंबाई कितनी है टोटल और इसको कैसे हम बड़ा और छोटा कर सकते हैं ये भी मैं बताऊंगी। तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें। चलिए अब सेट करते हैं। तो सबसे पहले इस तरीके से हमें रख लेना मेन फैब्रिक, उसके ऊपर हमें नेट वाले कपड़ों को कुछ इस तरीके से रखना है जैसे मैं दिखा रही हूँ। इस तरीके से अब हम रखेंगे एक पल्ला, दूसरे पल्ले के ऊपर। अब दूसरे पल्ले को रखने के बाद अब हम तीसरा पल्ले को हम ऐसे रखेंगे जैसे जहाँ पे हमारा थोड़ा स्पेस बचा है। तो एक दूसरे के ऊपर चढ़ा के नहीं रखना है, इस बात का ध्यान दें। थोड़ा तिक्खा तिक्खा करके हमें रखना है और इसे अच्छे से एडजस्टमेंट करना है कि जिससे हमारे जो बीच में कमर की जो मैंने कटिंग की है उसमें नेट ना आए, तो आपको अच्छे से सेट कर लेना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं सारी जगह अच्छे से फील हो चुके हैं। अब जो इससे अच्छे से सेट करना है कि इसमें नेट ना दिखे, तो मैं इसे अच्छे से सेट कर लेती हूँ। तो यहाँ देखिए सेट हो गया। अब हम इसे सिलाई कर दें। सिलाई करने से पहले हम यहाँ पे कच्चा कर लेंगे, क्योंकि ये नेट का कपड़ा है तो ये ज़्यादा अगर हम डायरेक्ट उठा के सिलते हैं तो ये इधर से उधर हो जाएगा, तो ये इधर से उधर ना हो तो मैं इस पर कच्चा कर ले रही हूँ, यानी कि सुई धागे की मदद से सिक्योर कर ले रही हूँ। आप चाहे तो इसमें पिनअप भी कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए कुछ इस तरीके से हमारा हो गया। अब चलते हैं सिलाई की ओर। तो जो हमने कच्चा किया था अब उस पर हम पक्के सिलाई दे देंगे। उसी तरीके से रख के हम इस पर सिलाई चला देंगे कुछ इस तरीके से। यहाँ पर सिलाई देखिए हो गया। अब हम जो कच्चा धागा उसे खोल के अलग कर लेंगे। उसके बाद देखिए हमें लगभग में ढाई इंच हमें बेल्ट को कट कर लेना है और जितना हमारे वेस्ट की लाइन है उस हिसाब से हम डबल फोल्ड में कपड़े को फोल्ड कर लेंगे, जैसे मैं इस वीडियो में दिखा रही हूँ। अब हमें इस तरीके से इसे अटैच करना है। बेल्ट को हम ऊपर रखेंगे ताकि जब हम फोल्ड करके अंदर की ओर डालें तो ये ऊपर आ जाए। तो अब देखिए उसके बाद हम इस तरीके से इसे रख के इस पर सिलाई चलाएंगे। जैसे मैं इस वीडियो में दिखा रही हूँ आपको सारे स्टेप इसी तरीके से फॉलो करनी है और बहुत ही ब्यूटीफुल ये स्कर्ट बन के तैयार हुआ है। अगर आपको इसकी पिक्चर्स देखनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मैं इंस्टाग्राम की आईडी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूँगी और स्क्रीन पे भी मेंशन कर दूँगी। आप मुझे इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं और इसकी पिक्स वहाँ पे आप देख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बनी है ये dress. तो देखिए मैंने यहाँ पर ढाई इंच लिया था जैसे कि मैंने बताया। अब हम इसे अंदर की ओर इस तरीके से फोल्ड करेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। और जो मेरी इलास्टिक की जगह है आपको उतना देखना, तो मेरी इलास्टिक की जो लम चौड़ाई है वो ढाई आधा इंच है, हाफ इंच है, हाफ इंच से भी थोड़ा कम है। तो मैं उस हिसाब से मैंने यहाँ पर ढाई इंच लिया है, क्योंकि ये आधा आधा इंच फोल्डिंग में चला जाएगा और एक आधा इंच हमारे इलास्टिक के लिए जाएगी। बस मैक्सिमम हाफ इंच एक्स्ट्रा बस बचेगा। तो मैंने यहाँ पर ढाई इंच रखा है। उस हिसाब से देखिए इस तरीके से हमें इसको फोल्ड करते हुए सिलते हुए जाना है। आपकी जितनी भी इलास्टिक है उस हिसाब से आप बेल्ट कट करें। अब देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पे सिलाई कर ली है पूरा टोटल। यहाँ पे लास्ट में आने के बाद मैंने हल्का से यहाँ पे ओपन रखा है, क्योंकि यहीं से हम लास्टिक को अपने अंदर डालेंगे। अब देखिए हमारा मैंने यहाँ पे लास्टिक आपको कैसे कट करना है मैं बता दूँ। जितना भी आपका वेस्ट है उससे दो इंच आप कम ही लास्टिक कट करें। जैसे कि मेरे यहाँ पे ट्वेंटी फोर है तो ट्वेंटी फोर है तो मैंने यहाँ पर ट्वेंटी टू इंच की लास्टिक को कट किया है। अब इस तरीके से हम इसको अंदर सिक्योर करेंगे लाइक कुछ इस तरीके से। और आपको जो लूजिंग वो भी देखते हुए चलना, उस हिसाब से आप इलास्टिक को कट करें। अब देखिए इलास्टिक को हम अच्छे से सिक्योर कर देंगे तो उसके लिए हम यहाँ पर गांठ लगा देते हैं, क्योंकि जब हम कभी-कभी सिलाई करने के बावजूद भी हमारी इलास्टिक अंदर से खुल जाती है पहनने के बाद, तो बेहतर होगा आप यहाँ पर गांठ लगा दें जिससे ये इलास्टिक नहीं खुलेगी। ये देखिए इस तरीके से अब इसे अंदर सिक्योर कर दें। उसके बाद जो भी ओपन है उसे हम सिल देंगे। अब मैं आपको मेज़रमेंट बता दूं कि अगर आपको बड़े साइज़ के बनाने तो आपको कैसे रखनी है। जैसा कि मैंने चौबीस गुणे चौबीस का रखा था, तो यानी कि three to four years baby के लिए था। अगर आपको बड़े बेबी के लिए बनाने तो आप, आप उससे बड़ा रखें, यानी कि आप तीस इंटू तीस रख सकते हैं, पच्चीस इंटू पच्चीस रख सकते हैं, उस हिसाब से रखें तो आपका साइज़ बढ़ जाएगा। और देखिए इसकी लंबाई टोटल लगभग में इसकी सोलह इंच आई। I hope so ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया। Thank you for watching friend.